नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में हम बात करेंगे किसानों के प्रदर्शन को लेकर, जो कि पूरी तरीके से दिल्ली कूच पर अड़े हैं। पुलिस का प्रदर्शनकारियों के खिलाफ एक्शन भी हुआ है और आंसू गैस के गोले भी दागे गए हैं। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले, ताकि आप हर रोज ऐसे इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। संयुक्त किसान मोर्चा और किसान मजदूर मोर्चा ने फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी के लिए कानून बनाने सहित अपनी मांगों को स्वीकार करने के लिए केंद्र पर दबाव बनाने के लिए आज सुबह 10 बजे दिल्ली की ओर मार्च शुरू किया। 200 से अधिक किसान यूनियनों के दिल्ली की ओर जाने की उम्मीद थी, जबकि पुलिस ने चलो दिल्ली मार्च को रोकने के लिए सभी सीमाओं को सील कर दिया। कंक्रीट के अवरोधक, बैरिकेड और कंटीले तार लगा दिए गए। पंजाब हरियाणा शंभू सीमा पर प्रदर्शनकारी किसानों को तितर-बितर करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े हैं। एसपी झज्जर अर्पित जैन ने बताया कि यहां 11 कंपनियां तैनात हैं। हम यह सुनिश्चित कर रहे हैं कि यहां कानून व्यवस्था की कोई स्थिति न उत्पन्न हो और नागरिकों को आने जाने में कोई परेशानी न हो। फिलहाल टिकरी बॉर्डर की ओर कोई मार्च नहीं है, लेकिन स्थिति गतिशील है और हम विभिन्न स्रोतों का उपयोग करके इसकी निगरानी कर रहे हैं। दिल्ली नोएडा दिल्ली डीएनडी रोड पर नोएडा से दिल्ली की ओर भारी वाहनों का आवागमन है, क्योंकि प्रदर्शनकारी किसानों को राष्ट्रीय राजधानी में प्रवेश करने से रोकने के लिए दिल्ली की सीमाओं पर कड़ी सुरक्षा और बैरिकेडिंग लगा दी गई है। इस बीच दिल्ली सरकार ने किसानों के दिल्ली के अंदर आने की स्थिति में बवाना स्टेडियम को अस्थायी जेल में बदलने के केंद्र सरकार के अनुरोध को खारिज कर दिया है। आप मंत्री कैलाश गहलोत ने कहा कि किसानों की मांगें वास्तविक हैं और प्रत्येक नागरिक शांतिपूर्ण विरोध करने का हकदार है। मार्च शुरू होने के दो घंटे बाद जब प्रदर्शनकारी शंभू सीमा पर पहुंचे तो हरियाणा पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर आंसू गैस के गोले दागने शुरू कर दिए। पंजाब और हरियाणा की सीमा शंभू सीमा पर प्रतिरोध का सामना करते हुए किसान मजदूर मोर्चा के समन्वयक सरवन सिंह पंढेर ने कहा कि अब विरोध को आगे बढ़ाने की बारी हरियाणा के किसानों की है। पंढेर ने एक वीडियो संदेश में कहा कि प्रदर्शनकारी अधिकारियों के साथ कोई टकराव नहीं चाहते। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।